नमस्कार, मैं शिल्पा आप सबका स्वागत करती हूँ NCERT के लाइव फोन इन प्रोग्राम में। और हमारे आज के कार्यक्रम का चर्चा का विषय है कविता शिक्षण बनारस कविता के संदर्भ में, जो कि कक्षा बारहवीं की पाठ्यपुस्तक से ली गई कविता है। और इस चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं Prof. Lal Chand Ram जी,
नमस्कार दर्शकों, नमस्कार।
जो कि NCERT के भाषा शिक्षा विभाग में प्रोफेसर के पद पे कार्यरत है। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार, थैंक यू, धन्यवाद।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं और करते हैं कविता शिक्षण पर एक विस्तृत चर्चा।
बिल्कुल ठीक है जी,
तो सर, सबसे पहले हम सब समझना चाहेंगे कि कविता शिक्षण क्या है।
बिल्कुल ठीक है। कोई भी कविता जब पाठ्यपुस्तक में या कहीं दी जाती है तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, और कविता का शिक्षण जो कविता क्लास में पढ़ाई जा रही है उसमें बहुत विशेष ध्यान देने की चीज़ें होती हैं।
हम्म।
कोई कविता एक तो पाठ्यपुस्तक में क्यों प्रेस्क्राइब्ड है, क्यों दी गई है, उसके पीछे का उद्देश्य और कविता शिक्षण का उद्देश्य दोनों में फ़र्क है।
हम्म। हाँ जी।
मैं कविता शिक्षण के उद्देश्यों पर बात करना चाहूँगा। पहला उद्देश्य तो यह है कि कविता जब हम पढ़ाते हैं क्लास में तो कविता का सस्वर पाठ, यानी ठीक ढंग से कविता का पाठ अगर हो जाए तो कविता 50% विद्यार्थियों को, दर्शकों को, पाठकों को समझ में आ जाती है।
हम्म, हम्म।
तो एक तो ये है कविता का पाठ, और कविता का, हर कविता में कुछ न कुछ विचार, कुछ न कुछ संदेश, कुछ न कुछ, अ, कहीं न कहीं कोई उसके उद्देश्य निहित होते हैं, जिसको आप कह सकते हैं कविता का बीज शब्द।
हम्म।
कविता का बीज शब्द कह सकते हैं कि आप जैसे central idea of the poem, की वर्ड्स होता है। हर कविता में कोई न कोई ऐसी बात, कोई न कोई ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु होता ही होता है। तीसरी बात, कविता को पढ़ते पढ़ाते समय हम अपने दैनंदिन जीवन के, यानी जीवन अनुभव, प्रसंगों, संदर्भों और घटना, पात्र, स्थितियों से जोड़ करके कविता को जब देखते हैं तब कविता खुल जाती है। चौथी बात, कविता शिक्षण करते समय विद्यार्थी, माने कविता में कोई एक अर्थ रूढ़ नहीं होता, कविता में कई अर्थ छवियां होती हैं, तो एक अर्थ रूढ़ नहीं होता, इसलिए कविता में विद्यार्थी कविता से कितना जुड़ता है। अगर एक कक्षा में 40 विद्यार्थी है मान लीजिए, तो 40 विद्यार्थी अपने अपने अनुभव के आधार पर कविता से जुड़ सकता है, उसकी अलग-अलग व्याख्या बता सकता है, उसके अलग-अलग संदर्भ बता सकता है।
हम्म।
अध्यापक भी कई सारे संदर्भों से जोड़ करके उस कविता की व्याख्या कर सकता, समझ सकता, समझा सकता है। और कविता का मूल उद्देश्य, मूल संदेश होता है। कोई कविता पाठ्यपुस्तक में क्यों दी जा रही, कोई कविता पाठ्यपुस्तक में चुनी क्यों गई है, उसके पीछे का उद्देश्य बहुत साफ है कि विद्यार्थी जैसे कहते हैं कि साहित्य की कसौटी कविता है, जैसे गद्य कवियों की कसौटी है या गद्य की कसौटी निबंध है, ठीक उसी तरह से साहित्य की कसौटी कविता है।
हम्म। हम्म। कविता।
कविता भाषा में आदमी होने की तमीज है। कविता मनुष्य के बचाने की कोशिश है। कविता गागर में सागर भरने की क्षमता रखती है, यानी बहुत बड़ी बात को बहुत संक्षेप में प्रस्तुत किया जा सकता है कविता के माध्यम से। कविता का पढ़ना पढ़ाना इसलिए विद्यार्थियों के लिए, हम सब के लिए ज़रूरी है कि कविता शिक्षण से सिर्फ कविता की समझ नहीं बनती, बल्कि कविता में चित्रित समाज, कविता में संदर्भित समाज, मुद्दे, उद्देश्य, वो सारे समाज से जुड़े होते हैं। कविता भी कहीं अलग से अमूर्त नहीं है, वो भी समाज की हाई बाई प्रोडक्ट है, आप कह सकते हैं। उससे जुड़ना बहुत ज़रूरी है। और कविता शिक्षण में एक चीज़ का कि कविता में सराहना, सौंदर्य की पहचान करना, एक दूसरे अलग अलग फॉर्म, जैसे हम कहने के अलग अलग तरीके हैं, उसी तरह से कविता भी अपने आप को अभिव्यक्त करने का एक तरीका है। पर, पर कविता में सिर्फ खुद की अभिव्यक्ति नहीं होती है, कविता में भी समाज की अभिव्यक्ति होती ही होती है, विचार की अभिव्यक्ति होती है।
हम्म।
कुछ लोग तो कविता में विचार ही नहीं, विचारधारा तक पहुंच जाते हैं, लेकिन उस तरफ हम उस चर्चा को नहीं ले जाएंगे।
हाँ जी। अ, सर यहाँ पे एक प्रश्न लेते हैं राजकिशोर जी का।
जी।
वो समझना चाहते हैं कि कविता को कक्षा में कैसे पढ़ाया या सिखाया जाए।
हाँ, जैसा कि हमने बताया कि कविता शिक्षण का जो उद्देश्य है, कविता को जब आप कक्षा में ले जाते हैं या विद्यार्थियों के बीच में कविता को प्रस्तुत करते हैं, तो कविता ठीक ढंग से उतार चढ़ाव के साथ, आरोह अवरोह के साथ, जो शब्द हैं उनके ठीक ढंग से, जैसे कहते हैं अनु, कुछ शब्द अनुगूंज होते हैं, उनमें ध्वन्यात्मक छवियां होती, उनके माध्यम से ठीक ढंग से कविता का पाठ पहली शर्त है कविता को पढ़ाने के लिए।
हम्म।
दूसरा, हमने बताया कि कविता विद्यार्थियों के और अपने जीवन जगत के अनुभवों से जोड़ करके कविता की व्याख्या जब आप करेंगे तो कविता की समझ मुकम्मल होती है। तीसरा, मैं उन्हीं शब्दों की ओर, उन्हीं जो बोल चुका हूँ उसको रिपीट नहीं करना चाहता हूँ।
हाँ जी।
कविता को कहा कि एक अर्थ छवि नहीं होती है, कविता की कई अर्थ छवियां अलग अलग संदर्भ हैं। एक कविता का एक ही अर्थ रूढ़ नहीं होता, कविता में रूढ़ होता ही नहीं है कुछ भी, अलग अलग संदर्भ में अलग अलग उसकी व्याख्या हो सकती है।
हाँ जी।
जी।
तो सर क्यों ना हम बनारस कविता को समझें और पढ़ें ताकि हमारे दर्शक अच्छे बेहतरीन तरीके से समझ सकें।
ये तो शिल्पा जी, ये हम ये तो हमारे लिए बहुत ही संजोग की बात है कि बनारस कविता कवि केदारनाथ सिंह की कविता है।
कवि केदारनाथ सिंह मेरे गुरु जी रहे हैं, मुझे पढ़ाए हैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में, और अभी पिछले साल ही उनका देहांत हो गया है। उनकी स्मृति को मैं नमन करता हूँ। जिस कवि ने मुझे पढ़ाया है उसकी कविता को पढ़ने और समझने का सौभाग्य मुझे मिला है। तो आइए कविता को पाठ कर लेते हैं, कविता कैसे पढ़ी जाती है।
हाँ जी।
कविता का शीर्षक है बनारस। बनारस इसलिए कविता का शीर्षक है कि गुरुदेव यानी कवि केदारनाथ सिंह बनारस से बहुत लंबे समय से जुड़े रहे हैं।
अच्छा।
बनारस में उन्होंने M A, M Phil, M A, P H D वहीं से किया है। बनारस हैं तो बलिया जिले के चकिया गांव से, लेकिन उनकी पहचान बनारस से जुड़ी, बनारस से जाने जाते हैं। और बनारस में इतने लंबे समय तक का उनका अनुभव है, इतने लंबे समय तक वहाँ रहे हैं, जिए हैं, देखे हैं, तो उनका अनुभव बनारस के बारे में क्या है इस कविता में दिखाई पड़ता। आइए सबसे पहले कविता का पाठ करते हैं। कविता का शीर्षक है बनारस। इस शहर में बसंत अचानक आता है, और जब आता है तो मैंने देखा है लहर तारा या मड़ुआ डीह की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर, और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। बहुत ही अभी व्याख्या पर मैं नहीं आऊँगा, कविता का पाठ होना चाहिए तो कविता का पाठ करते हैं।
हाँ जी।
जो है वह सुगबुगाता है, जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचखियाँ। आदमी दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है घाट का आखिरी पत्थर कुछ और मुलायम हो गया है। सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आंखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन। तुमने कभी देखा है खाली कटोरों में बसंत का उतरना? यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता और खाली होता है यह शहर। इसी तरह रोज रोज एक अनंत शव ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे चलते हैं लोग, धीरे धीरे बजते हैं घंटे, शाम धीरे धीरे होती है। यह धीरे धीरे होना, धीरे धीरे होने की सामूहिक लय दृढ़ता से बांधे हैं समूचे शहर को। इस तरह की कुछ भी गिरता नहीं है।
कि हिलता नहीं है कुछ भी, कि वहीं पर जो चीज़ जहाँ थी वहीं पर रखी है, कि गंगा वहीं है, कि वहीं पर बंधी है नाव, कि वहीं पर रखी है तुलसीदास की खड़ाऊं सैकड़ों बरस से। इसे अचानक देखो, अद्भुत है इसकी बनावट। यह आधा जल में है, आधा मंत्र में, आधा फूल में है, आधा सौ में है, आधा नींद में है, आधा शंख में। अगर ध्यान से देखो तो यह आधा है और आधा नहीं है। जो है वह खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, जो नहीं है उसे थामे हैं राख और रोशनी के ऊंचे ऊंचे स्तंभ, आग के स्तंभ और पानी के स्तंभ, धुएं के, खुशबू के, आदमी के उठे हुए हाथों के स्तंभ। किसी अलक्षित सूर्य को देता हुआ अर्घ्य शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर, अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर।
बिल्कुल, बहुत ही सुंदर और बेहतरीन तरीके से सर ने हमें कविता पढ़ के दिखाई। सर, अब इसकी समझने की बात आती है।
जी जी। तो कविता को अगर हम इसकी व्याख्या में जाएंगे तो व्याख्या बहुत विस्तृत होगी, लेकिन हम बहुत संक्षेप में इसके भाव को बताना चाहेंगे।
हम्म। हम्म।
देखिए, एक तो है बनारस कविता। बना, जैसे ही बनारस आप कहते हैं, कविता भारतीय मानचित्र में उत्तर प्रदेश का एक जिला है बनारस, सिर्फ जिला नहीं, गंगा के किनारे बसे हुए उस बनारस की अपनी संस्कृति, अपनी उसकी प्राचीन समय से उसका महत्व, उसके प्रति श्रद्धा, उसके प्रति भक्तिभाव और उससे जुड़ी हुई सारी की सारी संस्कृतियां, सारी की सारी चीज़ें मस्तिष्क में आ जाती हैं। बनारस, बनारस के साथ अब शहर में क्या है, बस वसंत। अब सोचिए, बनारस में बसंत, कहते हैं कि शहर में बसंत अचानक आता है और जब आता है तो मड़ुआडीह और लहरतारा की तरफ से उड़ता है धूल का एक बवंडर।
हम्म। हम्म।
यानी जब उधर से लहरतारा और मड़ुआडीह, ये बनारस जिले का एक स्थान है जहाँ से जब हवा चलती है धूल का बवंडर उठता है, तो धूल का बसंत मौसम में तो धूल उठेगी उठेगी।
हाँ जी।
उस तरफ से जब धूल आती है तो पूरे शहर में किरकिरा, ये वर्णन वर्णन है।
हम्म।
बनारस की एक विशेषता वसंत में क्या होता है ये अब आपको पता चल गया।
हाँ जी।
लेकिन कवि कहता है कि जो है वह सुगबुगाता है। महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ है कविता का क्रक्स जिसको आप कह सकते हैं कि जो है वह सुगबुगाता है, जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचखियाँ।
हम्म।
ये पचखियाँ भोजपुरी का शब्द है। जो है वह सुगबुगाता यानी बनारस बसंत के मौसम में। बनारस को देखने से ऐसा लगता है कि जो है वह तो प्रत्यक्ष रूप से दिख जाता है, यानी बनारस वर्तमान में उस समय जैसा है वह दिखता है, यानी उसके होने का एहसास कोई भी व्यक्ति महसूस कर सकता है। बनारस के जनजीवन की, बनारस की जो विशेषता, उस सारी विशेषताओं के साथ वह मौजूद है।
हम्म।
जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचखियाँ। ये कई बार कविता शिक्षण में इस वाक्य पर लोग अटक जाते हो।
हम्म।
है क्या? जो नहीं है, यानी जब से बनारस सभ्यता और संस्कृति में है, बहुत सारे लोग आए गए, पर बनारस वहीं स्थित है। बनारस के किनारे गंगा, यानी गंगा के किनारे बनारस वहीं स्थित है।
हम्म।
उसके प्रति जो श्रद्धा है, भक्ति है, जो मोक्ष का भाव है, वो वहाँ बना हुआ है। जो नहीं है वह सुगबुगाता, यानी जो नहीं है वह सुगबु, जो वर्तमान में जिन लोग पहले जो थे वो नहीं है, यानी जो वहाँ चूँकि कई सारे घाट हैं, वहाँ उनको दाह संस्कार किया जाता है। मोक्ष की प्राप्ति से एक, एक, एक माना जाता है कि बनारस में शरीर त्यागने से मोक्ष मिलता है। बहुत पहले कबीर इस मिथ को तोड़ गए थे। उन्होंने कहा था, लोका मत के भोरा रे, जो काशी तन तजय शरीरा, आगे कौन निहोरा रे।
हम्म।
कबीर दास मोक्ष, बनारस में मरने से मोक्ष मिलता, इस मिथ को तोड़ने के लिए मगहर में चले गए। लेकिन उस, उस, उस मिथ के तोड़ने के बावजूद बनारस में मोक्ष पाने की परंपरा अभी भी, उसके प्रति आस्था अभी भी बची हुई है।
अभी तक। हम्म।
जो नहीं है वह फेंकने लगता, यानी जो नहीं है, जो मर गया, जिसका दाह संस्कार हो गया, उसकी संततियां, उनके बाल बच्चे, उनकी पीढ़ी दर पीढ़ी चल रही है।
हम्म। हम्म।
है जो वर्तमान में नहीं है, उनके लोग, उनकी सारी यादें, उनकी सारी स्मृतियां, सब मौजूद है। ऐसा नहीं है जब कह सकते हैं जैसे एक चना जमीन में हम गाड़ देते हैं या बोते हैं, तो एक चना से जब वो वृक्ष बनता है तो कई सारे चना पैदा होता, कई सारे चना निकलते हैं। फिर वह बीज बनना, फिर फसल के रूप में फल बन के, फसल बन के आना, फिर बीज बनना, यानी ये एक निरंतर प्रक्रिया है, ठीक है, और ये चलती रहती है।
हम्म।
वैसे मनुष्य पैदा होता है, फिर एक समय शरीर त्याग देता है। फिर यानी आत्मा अजर और अमर है, पर शरीर मरता है।
हाँ जी।
तो एक तरह से जो आत्मा की जो का स्थायी भाव है, आत्मा रहती है, मरती नहीं है, और जो शरीर रह मर जाता। आप ये देखिए कि जो फेंकने लगता पचकियाँ, वो पीढ़ी दर पीढ़ी लोग रहते हैं, परिवार रहता है, संततियाँ, और दूसरी बात, आत्मा नहीं मरती है, वो तो निरंतर चलती रहती है।
हम्म।
अंग ये पचकियाँ शब्द एक तरह से आप देखें, अगर शब्द और अर्थ की दृष्टि से देखें तो अंकुरित होने के अर्थ में है, अंकुरण के अर्थ में है। तो अंकुरित तो फसल होती है, लेकिन यहाँ पीढ़ी दर पीढ़ी जो मनुष्य पैदा है, मरता है, फिर पैदा होता है, मरता, इस तरह से जो मनुष्य का आना जाना है, ये क्रिया निरंतर चलती रहती, उस रूप में इसका प्रयोग किया गया।
हम्म। तो क्यों ना आगे बढ़े सर?
जी।
हाँ जी।
आगे वर्णनात्मक है, कविता में वर्णन आया है, आदमी दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है घाट का आखिरी पत्थर कुछ और मुलायम हो गया।
हम्म हम्म। हम्म
बसंत के समय में पत्थर का मुलायम होना आने जाने से, यानी जनता बसंत का मौसम जब आना जाना लोगों का शुरू होगा, दाह संस्कार होते रहते हैं तो पत्थर मुलायम होगा, वो आने जाने से है।
हम्म। हाँ जी।
निरंतर लोगों का, जैसे बनारस की एक विशेषता यह है कि निरंतर वहाँ शव आते रहते हैं, उनका दाह संस्कार होगा, फिर निर आना जाना, यानी 24 घंटे वह शहर जागता सोता रहता है। इसलिए वो घास मतलब घाट का आखिरी पत्थर मुलायम हो गया। आने जाने वालों का क्रम इतना निरंतर, उस निरंतरता को वहाँ घाट के पत्थर के मुलायम होने से कि लोगों का आना जाना जारी है।
हाँ जी।
इसके बाद एक कविता में आगे जाएँगी तो आगे चलेंगे तो कविता में देखेंगे कि सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आँखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन। ये वर्णन है, लेकिन ये एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिखारियों के कटोरों का निचाटपन। आप सोचिए, भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन चमक उठा है, अर्थात सर्दी के बाद बसंत आता है तो सर्दी में जनजीवन थोड़ा शिथिल हो जाता है, बसंत आने पर जनजीवन में चहल पहल पैदा होती है।
हम्म।
तो चहल पहल का असर यह है कि चूँकि बनारस के गंगा घाट के जहाँ दाह संस्कार होता है वहाँ भिखारी भी लोग रहते हैं, आते जाते रहते हैं।
हाँ जी।
तो भिखारियों के कटोरों में निचाट खालीपन आने को एक चमक से पैदा हो गई, यानी जनता का आवागमन हो गया है।
हम्म हम्म।
तो वो स्थिति नहीं है कि जब कोई आएगा नहीं तो भिक्षा कहाँ से देगा, जब लोग आएँगे जाएँगे और तो भिक्षा देंगे, इसलिए वो चम, अजीब सी चमक से भर उठा है।
बिल्कुल। हम्म
भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन, वो जनजीवन के आने जाने से, जनता के आने जाने से उसका संदर्भ है।
हाँ जी।
और कहते हैं कि कवि आगे बढ़ता है कविता में, तुमने कभी देखा है खाली कटोरों में बसंत का उतरना?
वसंत का उतरना कटोरों में।
जी, यही तो विशेषता है कवि की। कवि असल में आ, ये बिंबों के कवि हैं और रोजमर्रा के जीवन अनुभव जो हैं वो कविता में बिंब में कैसे लाते हैं, कोई इस कवि से सीखे। बड़े कवि हैं। इस मामले में कवि केदारनाथ सिंह बिंबों के कवि हैं और जनजीवन के रोजमर्रा के जो जीवन के अनुभव हैं उनको बिंबों में बदल देते हैं। यहाँ भी आप देखिए कि कटोरे में बसंत का उतरना, कटोरे में बसंत का उतरना, खाली कटोरे में, इसका आशय यह हुआ कि जो जनता आ जा रही है तो आने जाने से जनता के जो दान पात्र है उसमें भिखारी का दान पात्र है उसमें जनता दान दक्षिणा देती है।
हम्म।
जब आए जाएगी तब न दान दक्षिणा देगी, तो दान दक्षिणा मिलने से भिखारियों का जीवन थोड़ा सुखमय हो जा रहा है, थोड़ी चमक पैदा हो जा रही है, उनके जीवन में भी एक तरह से समझिए कि बसंत आ जा रहा है।
हम्म हम्म, हम्म। हाँ जी।
आप इस अर्थ में इसको समझे समझें। यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता है और खाली होता है यह शहर। यानी यह बनारस की विशेषता है कि शहर इसी तरह से, यानी जिस तरह से ऋतुओं का क्रम है, सर्दी के बाद शरद के बाद बसंत आता है, बसंत के बाद ग्रीष्म आएगा, उसी तरह से ये आने जाने का भी क्रम बनारस में बना रहता है।
हम्म।
जनता आती जाती रहती है, शहर इसी तरह से खुलता है, इसी तरह से भरता है और खाली हो जाता है यह शहर।
हम्म। बिल्कुल।
इसी तरह रोज रोज एक अनंत सब ले जाते हैं कंधे अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। अस्सी घाट से लेकर के बनारस जो गंगा का किनारा, अस्सी घाट से लेके वो आखिरी तक वो कम से कम बीसों घाट बने हुए हैं जहाँ दाह संस्कार की प्रक्रिया पूरी होती है।
हम्म।
और रोज माने चूंकि मोक्ष की और प्राप्ति का ऐसा मिथ बना हुआ है समाज में कि आज भी लोग बनारस में शरीर त्यागने को लेकर के आज भी आशान्वित रहते हैं कि हमें अगर वहाँ हमारा शरीर निकल जाए, प्राण निकल जाए, त्याग दें तो मोक्ष की प्राप्ति हो जाए, स्वर्गिक स्वर्ग की अनुभू अनुभूति हो जाए।
बिल्कुल। स्वर्ग का द्वार है। हम्म।
उस अर्थ में रोज रोज माने आसपास बहुत सारी जगहों से, चूँकि पवित्र स्थल माना जाता है बनारस, वहाँ प्रतिदिन हर क्षण समझिए, हर दिशा से शव आते हैं उस घा, उन घाटों पर।
हम्म हम्म।
तो इसलिए कहते हैं कि रात दिन, मैंने ऐसा नहीं कि हिंदू परंपरा में तो यह है कि दिन के समय दाह संस्कार किया जाता है, पर बनारस पर ऐसा नहीं। बनारस घाट में रात दिन ये प्रक्रिया चलती रहती है।
हाँ जी।
कहते हैं कभी कि इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे चलते हैं लोग, धीरे धीरे बजते हैं घंटे। यानी ये जो धीरे धीरे है, धूल और लोगों का चलना, शहर का धूल, शहर में धूल का उड़ना, घंटों का धीरे धीरे बजना, शाम का धीरे धीरे होना, यानी ये एक बनारस की विशेषता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
यानी कोई हड़बड़ी नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है। भौतिकतावाद की भौतिकतावाद की आंधी तो आई है, पूरा देश उसमें झूम रहा है। ऐसा नहीं कि बनारस पर उसका असर नहीं पड़ा है, बनारस पर भी असर पड़ा, पर बनारस में बहुत जल्दबाजी नहीं है, बहुत हड़बड़ी नहीं है।
हाँ जी।
ये बनारस की विशेषता को दर्शाता है। धीरे धीरे शाम का होना, घंटों का बजना, लोगों का चलना और धूल का उड़ना।
हम्म हम्म। हाँ जी।
आगे कविता बढ़ती है तो कविता में धीरे धीरे होना, धीरे धीरे होने की सामूहिक लय दृढ़ता से बांधे है समूचे शहर को। अब ये जो बनारस की विशेषता है, यह धीरे धीरे होना सामूहिक लय, व्यक्तिगत नहीं।
हम्म।
धीरे का मतलब ये नहीं कि विकास नहीं है, धीरे का ये मतलब नहीं कि ठहराव है, ऐसा नहीं है।
हाँ जी।
गतिशीलता वहाँ है, लेकिन बनारस की जो विशेषता है वह धीरे धीरे से जुड़ी हुई है। और आगे वर्णन है कविता में, यानी गंगा वहीं पर है, नदी वहीं पर है, नाव बंधी है वहीं पर, तुलसीदास की खड़ाऊं वहीं पर रखी है सैकड़ों बरस से।
हाँ जी।
ये तुलसीदास, कबीरदास, रैदास, ये सब बनारस से जाने जाते हैं। ठीक उसी तरह से ये कवि बनारस से, केदारनाथ सिंह भी बनारस से जाने जाते हैं। अब एक जो तुलसीदास की खड़ाऊं है, एक मान्यता है कि तुलसीदास की खड़ाऊं सैकड़ों बरस से वहां रखी गई है।
हाँ जी।
यानी ये जो बनारस की विशेषता है कि पहले भी जब तुलसीदास का समय था, कबीर का समय था, तब भी गंगा वहीं थी, घाट थे वहीं पे थे, नदी पर नाव वहीं थी, शुरू से चला आ रहा है।
हम्म।
यानी उस रूप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ।
हाँ जी।
वो आज भी जस का तस, यानी आज भी नाव चलती है, आज भी घाट पर पूजा पाठ होता है, आज भी सब कुछ वैसे ही है।
हम्म।
कविता आगे बढ़ती है।
सो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, एक प्रश्न लेना चाहूँगी हिना जी का।
जी। बिल्कुल लीजिए। जी।
हिना जी हिंदी की अध्यापिका हैं और मुझे अभी एक वर्ष हुआ है।
जी। जी।
मैं हिंदी की बनारस कविता पढ़ाने की कोशिश जब भी करती हूँ, मुझे बच्चों के उदास मुख को देखकर बड़ा ही बुरा लगता है, ऐसे में क्या करूँ?
हम्म। हम्म। बिल्कुल सही सही प्रश्न है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न के लिए वो धन्यवाद की पात्र है। कविता शिक्षण क्लासरूम में बोरिंग क्यों होता है? जब हमारी भाषा, हमारे अनुभव विद्यार्थी के अनुभव से नहीं जुड़ते हैं तो कविता नहीं खुलती है। कविता पढ़ाने से पहले विद्यार्थी को कविता से कैसे जोड़ा जाए, यह बहुत महत्वपूर्ण विषय है।
हम्म।
कविता पढ़ाने से पहले कविता का पाठ, कविता पढ़ाने की तैयारी, विद्यार्थियों को भी इसकी सूचना पहले से कविता पढ़ने की दे दी जाए, तब कविता पढ़ाना कतई उबाऊ और बोरिंग नहीं होगा। जब पहले से विद्यार्थी पढ़ा हुआ है कविता, पहले से अध्यापक ने तैयारी कर रखी है, तो निश्चित रूप से विद्यार्थी कोई कोरी स्लेट नहीं है। विद्यार्थी के पास अपनी भाषा है, अपने अनुभव हैं, अपनी समझ है।
हम्म।
और इस ये बारहवीं की कक्षा पर रखी गई है कविता कक्षा में, तो इसलिए इससे पहले कवि कविता बहुत पढ़ा होगा विद्यार्थी भी।
हम्म।
तो कविता जब आप कविता को विद्यार्थी, मैंने कहा कि कविता की एक अर्थ छवि नहीं होती है। एक तो ठीक ढंग से कविता का पाठ आप स्वयं करें, संभव हो तो कुछ विद्यार्थियों से कविता का पाठ करवा लें, और इसके बाद कविता के महत्वपूर्ण बिंदुओं को खोलें, उन बिंदुओं को पकड़ें जो विद्यार्थी के जीवन अनुभव से, उनकी दुनिया से जुड़ता है।
हम्म।
ऐसा नहीं कि कविता एक ही बस बनारस के बारे में, आप इस चीज़ को अगर आप देखिए तो हम जहाँ रहते हैं, जिस भी शहर में, जिस भी गांव में हम रहते हैं, हम उसको कितनी बारीकी से देख और समझ पाते हैं। बनारस में रहते हुए कवि इतनी सूक्ष्मता से बनारस की संस्कृति को, सभ्यता को, आस्था को, विश्वास को, वहाँ के जनजीवन को, सड़कों को, घाट को, आरती को, शंख को, घंटों को, एक एक पल को अनुभव किया हुआ लगता है।
हाँ जी।
हम जहाँ रहते हैं, हम क्या हमारा हमारी संवेदना सुन, हम तो संवेदन शून्य है नहीं, या विद्यार्थी संवेदन शून्य, वो जहाँ रहता है वहाँ के जनजीवन से उसका कितना सरोकार है, कितना वो ऑब्जर्व करता है, ये उससे जोड़ कर के कविता को पढ़ाने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
बोरिंग कतई नहीं होगी जब विद्यार्थी का अनुभव इसमें शामिल होगा कि आप जिस जगह रहते हैं वहाँ कित, कितने तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, वहाँ नदी, तालाब, कुआँ कुछ है कि नहीं है, इस जोड़ा जा सकता।
हाँ जी।
इसके अलग अलग तरीके से उस कविता को जोड़ करके विद्यार्थियों में रोचकता पैदा की जा सकती है। हर विद्यार्थी उसमें, जब विद्यार्थी कविता में पार्टिसिपेट करने लगता है, बढ़ चढ़ के बोलने लगता है, भाग लेने लगता है, तो कविता शिक्षण ज़्यादा रोचक होता है।
हाँ जी।
शिक्षक को ये चाहिए कि कोई भी अर्थ रूढ़ अर्थ न बताए, पहले कविता को खोले, विद्यार्थियों के सामने रखे, विद्यार्थियों से उनकी ओपिनियन ले, उनकी राय जाने, फिर जहाँ जहाँ विद्यार्थियों एक दूसरे विद्यार्थी से उसको सप्लीमेंट कराएं।
हम्म हम्म।
इस कभी कई बार हमसे बेहतर विद्यार्थी का अनुभव, संसार ऐसा होता कि हमसे बेहतर व्याख्या विद्यार्थी अपने अनुभव से दे सकता है। इस तरह की संभावना बराबर बनी रहती है। इसलिए कविता शिक्षण सिर्फ अध्यापक या शिक्षक शिक्षिका उसकी व्याख्या कर दें, इतने से कविता शिक्षण नहीं होता।
हाँ जी। हम्म हम्म।
उसके कई सारे, हर अध्यापक के कविता शिक्षण के अपने अपने तरीके हो सकते हैं, उनके मेथड्स हो सकते हैं, और कविता को उन्हीं अलग अलग मेथड से, तरीके से खोला जा सकता है।
हाँ जी।
मुझे लगता है कविता अगर इस तरह से पढ़ाई जाए तो कतई बोरिंग नहीं होगी।
हम्म। आ, सर एक और प्रश्न लेते हैं।
जी।
आ, उनका पूछना है रीना जी का, कविता शिक्षण में अक्सर टीचर्स हमें अपनी इंटरप्रिटेशन को हम पर थोपते हैं, जिससे हमारे विजुअलाइजेशन को पुनः विराम लग जाता है।
हम्म। हम्म।
ऐसा क्या पेडागॉजिकल सिस्टम में मान्य है?
देखिए क्या है कि इंटरप्रिटेशन इंटरप्रिटेशन तो कविता में होते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी प्रवृत्ति नहीं है कि कविता शिक्षण में हम कोई अपना अर्थ, अपना इंटरप्रिटेशन थोप दें। ये थोपना बिल्कुल विद्यार्थियों के लिए ठीक नहीं है।
हाँ जी। हम्म।
न इससे कविता का भला होना, न कविता शिक्षण का भला होना, न ही लर्निंग होगी विद्यार्थियों की।
हाँ जी।
अगर विद्यार्थियों में कविता के प्रति, कविता के सौंदर्य के प्रति, कविता में जो सराहना के प्रति अगर कोई विचार पैदा करना, कोई भाव पैदा करना है, तो कविता को विद्यार्थियों के बीच ले जाना होगा। दैनंदिन जीवन के अनुभवों से, पात्रों से, घटनाओं से कविता को जोड़ के देखने की ज़रूरत है, पढ़ाने की ज़रूरत है। कतई ऐसा नहीं होगा कि अपना इंटरप्रिटेशन हम दे दें और विद्यार्थी के अंदर जो विचार हैं, भाव हैं, कविता के लेकर के जो उनके मन में संशय है वो जस का तस बना रहे।
हम्म।
ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए। शिक्षक विद्यार्थियों से उनकी ओपिनियन ले, कविता के इंटरप्रिटेशन वो बताएं कि उनका कविता को उस किस अर्थ में देख रहे हैं, किस संदर्भ में जोड़ रहे हैं, देख जोड़ के देख रहे हैं, कविता के प्रति उसके मन में क्या हो रहा है वो वो बताएं तो ज़्यादा बेहतर होता है कविता शिक्षण, बनिस्पत अपनी स्थापनाओं को अपने इंटरप्रिटेशन के माध्यम से हम थोप दें, यह उचित नहीं है।
हाँ जी। ठीक है।
कविता शिक्षण की दृष्टि से यह उचित नहीं है, बिल्कुल उचित नहीं है।
बिल्कुल सही सर। तो आज हमने बड़ी ही खूबसूरती से जाना कविता शिक्षण के अनजानी बातों को और सर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। लेकिन इस कविता, बनारस कविता पर अभी बात पूरी नहीं हुई है।
हाँ जी।
हम अगले एपिसोड में इस पर चर्चा करेंगे और बनारस कविता के माध्यम से और भी बहुत सारी बात कविता शिक्षण के बहाने करेंगे और भी जो सवाल रह गए हैं दर्शकों के, उन पर विस्तार से चर्चा करेंगे।
हाँ जी। तो जैसा कि सर ने कहा कि हम इसके दूसरे एपिसोड में इस कविता को फर्दर चर्चा करेंगे इस पे और अगर इससे जुड़े कुछ और भी सुझाव या प्रश्न हो तो आप हमसे हमारे टोल फ्री नंबर या ईमेल आईडी के द्वारा संपर्क कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ। तब तक देखते रहिए किशोर मंच।
नमस्कार।